बाबा बाबा ये लो ग्यारह रुपये, जल्दी से ये बताओ कौन से क्रिप्टो में इन्वेस्ट करूं और बन जाऊं एक रात में करोड़पति। क्रिप्टो में निवेश जोखिम भरा है। क्रिप्टो का नाम तो यूं ही खराब है वत्स, असली दर्द तो गरीबी देती है। गरीबी में किसी भी क्रिप्टो कॉइन में इन्वेस्ट करना यानी और ज़्यादा गरीब और भिखारी बनने की घटना को आमंत्रण देना। इसीलिए आम इंसान को ऐसा क्रिप्टो प्रोजेक्ट को चुनना चाहिए जिसमें एक रुपये का भी इन्वेस्टमेंट ना हो। जल्दी फ़ायदा भले ना दिखे, परंतु नुकसान की तो कोई गुंजाइश ही ना हो। हम में से बहुत लोग क्रिप्टो करेंसी क्रांति से अभी भी अनभिज्ञ हैं। क्रिप्टो शब्द की बदनामी की वजह से क्रिप्टो का नाम सुनने तक को तैयार नहीं, तो पाई जैसे फ्री में माइनिंग करने वाले क्रिप्टो को कैसे पहचानेंगे? हमारे भले के लिए कोई पाई के बारे में समझाता भी है तो वही नेटवर्क मार्केटिंग के पुराने चश्मे से इसको उसके जैसी कोई स्कीम समझ लेते हैं। पहले तो यही विचार आता है कि इसमें उस समझाने वाले का फ़ायदा है। अरे भाई, भले उसका फ़ायदा है परंतु तुम्हारे को भी तो फ़ायदा होगा ना। पर वो अपने मन से कुछ और समझते हैं, चश्मा जो लगा होता है, जैसा जिसका ज्ञान और जीवन में अब तक के अभ्यास से मन में विचार करने की अपनी शक्ति, तो उसके मुताबिक इस पाई प्रोजेक्ट का कुछ गलत तरीके से अनुमान भी कर लेते हैं। मुश्किल से थोड़ा समय निकाल कर फिर यूट्यूब पर कुछ वीडियो देखते हैं और उसमें भी स्कैम है ये पाई स्कैम है, ऐसा कोई वीडियो देख लिया तो बिना छानबीन किए मन में वही नेगेटिव विचार को तुरंत पकड़ लेते हैं। इसके सामने दस और पॉजिटिव विचार वाले वीडियो की तो बात ही भेजे में नहीं उतरती, परंतु metamitra चैनल के दर्शकों की तो बात ही निराली है। आप सबके साथ पाई का माइनिंग यज्ञ करते करते एक साल कैसे गुजर गया इसका पता ही नहीं चला मित्रों। सच में इस समय को पकड़ के रखना चाहता हूँ, क्योंकि पाई की वजह से हम सब एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं। कमेंट में भी कई व्यूअर्स एक दूसरे को मार्गदर्शन देते हैं, वो देखकर मन प्रसन्न हो जाता है। सबको सच्चे हृदय से लाइक और हार्ट देता हूँ। आप सबका प्यार, सपोर्ट और मार्गदर्शन की यह यात्रा यूं ही चलती रहे और सभी पायनियर्स को इस माइनिंग कर्म का अच्छा फल मिले ऐसी शुभकामना के साथ, मेरे भोले बाबा से ऐसी प्रार्थना के साथ आज की सभा शुरू करते हैं। पाई के ऑल पार्षदों का सुस्वागतमिंग। ગુજરાતી ભાઈઓ જુઓ લ્યા, પાઈની એકદમ મસ્ત ચકચકાટ વેબસાઇટ બનાવી છે. હં તો હેડો ત્યાં કણ એકવાર જઈ આવીએ. હું હું નવું છે એકવાર જોઈ લઈએ, પછી કેટોની કે બટાઈ નહીં। मित्रों, पहले तो आइए पाई की नई वेबसाइट के दर्शन करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि ये पाई की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसको पहले से अच्छा बनाया है और मोबाइल फ्रेंडली भी बनाया है। एंड्रॉयड और एप्पल के सभी डिवाइस जैसे कि मोबाइल, टैबलेट के साथ लैपटॉप और कंप्यूटर में भी ओपन होने वाले लगभग सभी इंटरनेट ब्राउज़र के साथ कंपेटेबल बनाया है, यानी आसानी से ओपन हो सके और एक जैसा ही यूज़र एक्सपीरियंस मिले। सभी सेक्शंस को अच्छी तरह से सेग्रीगेट कर दिया है और पेज भी फटाफट ओपन हो जाते हैं। अभी पाई में कुल मिलाकर दुनिया भर के 45 मिलियन से ज़्यादा पायोनियर हो गए हैं, यानी चार करोड़ पचास लाख पायोनियर।
और इसकी कोर टीम में अब 35 से ज़्यादा डेवलपर्स काम कर रहे हैं। वो भी सिलिकॉन वैली अमेरिका से लेकर यूरोप और एशिया के देशों में रहते हैं। अभी हाल ही में एक सीनियर एक्सपर्ट की नियुक्ति हुई है, वो है मिस्टर टिमोथी ली। इन्होंने pi network में चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर का पद संभाला है। ये डायरेक्टर अमेरिका के वर्जीनिया से हैं। Financial planning and analysis, financial risk management और crypto currency, blockchain, business strategy जैसी विद्याओं में अनुभव से कुशलता प्राप्त की हो, ऐसा लग रहा है। अब पाई की टीम टेक्नोलॉजी के डेवलपमेंट से एक कदम आगे कॉमर्शियल इकोलॉजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण और संचालन करने में भी सक्षम बन चुकी हैं। यानी व्यावसायिक पारिस्थितिक बुनियादी ढांचे का निर्माण और संचालन आसानी से हो सकेगा, जिससे hackathon के इकोलॉजिकल ऐप के डेवलपर्स जो अभी कड़ी मेहनत कर रहे हैं उनको मदद मिलेगी और मार्गदर्शन भी। इसे ये लगता है कि जैसे जैसे प्रोजेक्ट आगे बढ़ता है नए नए एक्सपर्ट एंट्री ले रहे हैं। अब एक और टेक्निकल चीज़ जान लेते हैं जो कि महत्वपूर्ण भी लगती है। गिट हब जो दुनिया भर के डेवलपर्स के लिए ओपन सोर्स की वेबसाइट है, वहाँ पर यह pi network के ब्राउज़र को कंप्यूटर में ओपन करने के लिए किसी ने कुछ आधी स्क्रिप्ट लिखी है। अभी तक रिलीज़ नहीं हुई है और दो हफ्ते पहले यहाँ कुछ अपडेट हुआ है। यहाँ नीचे पाई ब्राउज़र एक्सटेंशन लैपटॉप में कैसे यूज़ करना है वो लिखा है। आइए इसकी एक लिंक देखते हैं। तो ये फायरफॉक्स ब्राउज़र में पाई की ऐप का मेनू ओपन हो रहा है। नीचे पाई की सोशल मीडिया की लिंक भी ओपन हो रही है, परंतु अभी लगता है ये काम अभी अधूरा है। जो भी हो, इससे भविष्य में कंप्यूटर या लैपटॉप में कोई भी ब्राउज़र में से ये पाई का ब्राउज़र ओपन कर सकेंगे, ऐसी संभावनाएं दिखती हैं। और ऐसा होने पर पाई के इकोसिस्टम की सभी एप्लीकेशन अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में भी ओपन कर सकेंगे। तो बड़ी स्क्रीन में पाई से ऑनलाइन शॉपिंग का भी मज़ा आएगा। क्या कहना है दोस्तों? पता है सब तैयार है। कुछ पायोनियर्स तो भूखे शेर की तरह शिकार करने बैठे हैं। जैसे ही ये पाई किसी एक्सचेंज पर ऑफिशियल तरीके से लॉन्च हो जाता है, तुरंत ही इसको पैसे में कन्वर्ट करने की जो मनोकामना है उसकी पूर्ति हेतु ये बड़ी स्क्रीन वाला ब्राउज़र भी शायद काम में आएगा, है ना? परंतु ये तो समय ही दिखाएगा दया कि ये ब्राउज़र पहले रिलीज़ होता है या पाई का लिस्टिंग पहले होता है। जो भी होगा उससे कुछ पायोनियर को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो पायोनियर तो अभी से ऑफलाइन बार्टर सिस्टम से गुड्स और सर्विसेज बेचने लगे हैं और पेमेंट पाई में लेने लगे हैं। तो इस तरह पाई की कीमत बन रही है। पाई की कीमत ज़ीरो तो नहीं लग रही है। सामान बेचने वाला एक पाई की जो भी कीमत लगाता है और लेने वाला उसे एग्री हो जाता है तो लेन देन का ट्रांजैक्शन यानी ट्रेड हो जाता है। ऐसे ऑफलाइन मीट एंड ग्रीट सम्मेलन फिलीपाइन में, चाइना में, वियतनाम में और नाइजीरिया में हम सब ने सोशल मीडिया के माध्यम से देखे हैं। ये सम्मेलन फिलीपाइंस का है। मित्रों, इंडिया में भी कुछ लोग आगे आए हैं और पाई से पेमेंट लेकर गुड्स और सर्विसेज ऑफर करने लगे हैं। देखिए, यहाँ कीमत कोई भी हो, परंतु ये शुरुआत करने की हिम्मत दिखाई है, यही बहुत है। ऐसे ही पाई के पायोनियर दिल्ली के अकील खान जी हैं, जिसके कई वीडियो आप ट्विटर पर देख सकते हैं। ये अपनी टैक्सी का भाड़ा पाई में भी एक्सेप्ट करते हैं। यानी इनको कितना विश्वास होगा इस पाई पर कि टैक्सी का खर्चा यानी पेट्रोल तो रुपये पैसों का पेमेंट करके अपनी कार में डलवाते होंगे, परंतु मुसाफरों से पेमेंट पाई में लेने के लिए तैयार हैं। हम तो यही दुआ करेंगे कि अकील खान जी को पाई की उतनी कीमत मिल जाए जितना खर्चा हुआ है और उनको कोई घाटा ना हो। ऐसे ही दूसरे पायोनियर उत्तराखंड में ऋषिकेश लोकेशन से हैं, जिनका नाम है मिस्टर प्रदीप नेगी। ये भी बहुत ही सक्रिय पायोनियर हैं।
मीटिंग का आयोजन करके लोगों को पाई के बारे में जानकारी भी देते हैं। अभी तो पूरे ऋषिकेश में अधिकांश जगहों पर बहुत लोगों ने पाई का पेमेंट के स्वरूप में स्वीकार करना शुरू किया है। न सिर्फ खाना पीना, परंतु यहाँ आप होटल में रहने के लिए और टैक्सी सर्विस के लिए पाई का उपयोग कर सकते हैं। एडवेंचरस एक्टिविटी जैसे कि रिवर राफ्टिंग करना हो, बंजी जंपिंग करना हो, ट्रैकिंग करना हो, हॉट एयर बलून में बैठना हो तो पाई से पेमेंट कर सकेंगे। यहाँ तक कि टू व्हीलर एक दिन के लिए रेंट पर लेना हो तो भी पाई से पेमेंट का स्वीकार किया जाता है, वो भी हंड्रेड परसेंट। यानी आपके पास पैसे नहीं है परंतु ढेर सारे पाई हैं तो आप बिना पैसों के भी ये सब सर्विस ले सकेंगे, ऐसा प्रदीप जी ने हमें ईमेल करके बताया है। ये एक पाई का बीस रुपये के रेट के हिसाब से अभी तो पेमेंट ले रहे हैं। जिसके पास वॉलेट में कम पाई है उन्हें शायद ये रेट बहुत ज़्यादा लगेगा। लेकिन देखने वाली बात यह है कि पाई की कीमत न सिर्फ ऑनलाइन परंतु ऑफलाइन बाज़ारों में धीरे धीरे बन रही है। ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। हो सकता है भविष्य में पाई का लिस्टिंग हो और तब जो भी रेट होगा उसी रेट पर सबको ऐसी बहुत सारी सर्विसेज मिलती रहेगी। शुरुआत करना ही बहुत हिम्मत का काम है। प्रदीप जी और उनके साथ बहुत लोग इस metamitra चैनल के वीडियो देखते हैं, शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, उसके लिए धन्यवाद। ऋषिकेश में पाई से बिजनेस करने वालों को हम बहुत शुभकामनाएं देते हैं। सबके बिजनेस में तरक्की हो और सबकी सुख समृद्धि बढ़े, ऐसी प्रार्थना और दुआ करते हैं। आप में से जिसको भी अपने बिजनेस का वीडियो या फोटो भेजना हो तो metamitra के Facebook मैसेंजर, इंस्टाग्राम मैसेंजर या ट्विटर मैसेंजर पर डायरेक्ट मैसेज करें। आपको ये रेडीमेड बैनर भी चाहिए तो वो भी डिस्क्रिप्शन में लिंक से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। उसकी प्रिंट निकलवा कर आप अपना रेफरल कोड लिखकर अपनी शॉप के आगे लगा सकते हैं या बाजारों में भी लगवा सकते हैं, जिससे ज़्यादा लोग आपकी टीम में जुड़ेंगे और ज़्यादा पाई बनेंगे। ज़्यादा पाई होंगे तो ऋषिकेश जैसी खूबसूरत जगह पर यात्रा भी कर सकेंगे और गंगा स्नान करके जीवन में पुण्य अर्जित कर सकेंगे। तो इसी तरह पाई से पुण्य की यात्रा हो सकती है। लास्ट में एक और मस्त चीज़ देखते हैं कि जतिन गुप्ता जी ने अपने टैलेंट से बहुत ही महत्वपूर्ण खोज की है। वो ये है कि बॉलीवुड के जाने माने एक्टर जैकी श्रॉफ जी शायद पाई की माइनिंग करते होंगे, क्योंकि ये उनका वेरीफाइड इंस्टाग्राम अकाउंट है और ये जो pi network का ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट है उसको वो फॉलो करते हैं। लगाना सरप्राइज। तो भाई इनके साथ हो सकता है टाइगर श्रॉफ जी या पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री में से कई लोग, कई सारी सेलिब्रिटी भी पाई से जुड़े होंगे या फिर भविष्य में जुड़ेंगे। वाह जतिन जी वाह, इस डिस्कवरी के लिए सारा क्रेडिट आपको जाता है। दोस्तों बस अब तो लगता है इंतज़ार बहुत ही जल्द खत्म होने वाला है। कुछ ही महीनों की बात है। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी प्रगति कितनी धीमी है, बल्कि आप उन सभी से एक कदम आगे हैं जो अपने जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश भी नहीं कर रहे हैं। तो भाइयों, बहनों, माताओं, पाजी, बड़े भाईजान, दद्दा और जुआनियाओं, अभी भी समय है पाई को जानने के लिए। उठे, जागे और मोबाइल में पाई का माइनिंग यज्ञ करते रहें। पाई क्रिप्टो लक्ष्मी देवी को आवाहन देते रहें। बाकी सब चिंता बाद में, पहले पाई हाथ में।